हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल गुरुपथ्स कोचिंग में। आज हम मैट्रिक्स जो चैप्टर हम कर रहे हैं ट्वेल्थ क्लास का, उसका नया टॉपिक करेंगे, that is system of equation. जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है हमारे पास, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट जो आपका टॉपिक है वो मैट्रिक्स का। इसके लिए आपको ऑलरेडी आप सारे जो टर्म्स हैं वो पहले ही कर चुके हैं, जैसे कि इन्वर्स निकालना। इन्वर्स से पहले हमें एडजॉइंट पता होना चाहिए, हमें डिटर्मिनेंट पता होना चाहिए, फिर हम इन्वर्स निकालेंगे। तो वो सारी चीज़ें जो हम पहले ही अपने वीडियोस में कर चुके हैं, आज हमें इसके अंदर उन चीज़ों को यूज़ करना है। तो ये टॉपिक इसीलिए मैं सबसे बाद में करवा रही हूँ क्योंकि हमने पहले उन चीज़ों को कवर कर लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम सिस्टम ऑफ इक्वेशन। इसके लिए हमें क्वेश्चन लेना पड़ेगा जो कि प्रॉपर एक इक्वेशन फॉर्म में होगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन के साथ। सपोज मैं टू बाई टू और थ्री बाई थ्री, जैसे कि आप लोगों को पता है मैं हर बार दोनों चीज़ों को अलग अलग वे में समझा रही हूँ आपको। टू बाई टू का जो मैट्रिक्स है उसका मैं आपको सोल्यूशन अलग से बताती हूँ और थ्री बाई थ्री का अलग से बताती हूँ, ताकि आप लोगों को किसी भी तरह की कोई कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। तो अब मैं सबसे पहले वही फिर से टू बाई टू की मैट्रिक्स लूँगी लीनियर ऑर्डर में, और उसके बाद हम उसको सॉल्व करेंगे ताकि आप लोगों को अच्छे से पता लग जाए कि सिस्टम ऑफ इक्वेशन को कैसे हमने सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए हम इक्वेशन लेते हैं। सबसे पहले x plus two y equals to four, two x plus five y equals to nine, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए बात आती है, अभी तक हम जो भी काम कर रहे थे वो एक सिंपल मैट्रिक्स बॉक्स के अंदर अपनी वैल्यूज़ को पुट करके कर रहे थे। अब ये हमारे पास आ गई हैं लीनियर इक्वेशंस, तो अब इनको हमने कैसे करना है, ये बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है हमारे पास। देखिए सबसे पहले हमारे पास क्या है, ये एक्स एंड वाइज, ये क्या है आपके पास एक कैपिटल एक्स, ये हमारे पास स्मॉल में लिखे हुए हैं, इसको हम प्रेजेंट करेंगे कैपिटल एक्स से। तो कैपिटल एक्स से जब आपने किया एक्स वाई, ठीक है, तो ये आपको क्या बता रही है कि ये वो अननोन वैल्यू है जिसको हमें फाइंड करना है, अननोन, फाइन। ये वो अननोन वैल्यू है जिसको हमें फाइंड करना है और उनकी एक वैल्यू हमें निकालनी है। उसके बाद इसके जो कॉफिशिएंट्स हैं, x आपके पास यहाँ पर लिखा हुआ है, ये y लिखे हुए हैं, इनके कॉफिशिएंट, कॉफिशिएंट्स क्या होते हैं, जो बिल्कुल उनके आगे की वैल्यूज़ होती हैं, तो वो हमें लिखने हैं इस तरह से, a equals to, जिसके आगे हमारे पास कोई नंबर मेंशन नहीं होता तो बाय डिफ़ॉल्ट हम उसको क्या कंसिडर करते हैं, वन। तो यानी कि यहाँ पर क्या आया, वन टू टू फाइव।
ठीक है, x क्या है, x and y जो आप कोऑर्डिनेट्स यहाँ पर यूज़ कर रहे हो जो कि अननोन है, जिनकी वैल्यूज़ हमें फाइंड करनी है। एंड a, a मैंने अपने आप कोई नाम दे दिया है, आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी नाम दे सकते हैं। वैसे जो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला अगर हम कहते हैं, according to rule system of equation को निकालने का जो तरीका होता है वो हमारे पास क्या होता है, A x equals to B. ठीक है, ए यानी कि मैंने जो कॉफिशिएंट्स हैं उसको नाम देते हैं हम हमेशा ए मैट्रिक्स, एक्स है हमारी वो unknown values and B is this term that is basically on right hand side, equals to के जो राइट हैंड साइड पर होता है ये होती है कांस्टेंट वैल्यू। इसको हम क्या बोलते हैं, b equals to four nine, जो कि क्या होती है हमारी कांस्टेंट वैल्यू। कांस्टेंट मतलब फिक्स वैल्यू। ठीक है, तो हम इसकी हेल्प से हम क्या निकालेंगे अपने पास कि हमारा सिस्टम ऑफ इक्वेशन होता क्या है। अब ये निकालेंगे क्या, आपको मैंने तीनों चीज़ें अलग अलग बता दी हैं। पहले आप इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करिए। इसके लिए आपको करना क्या है, देखिए हमारे पास एक सिंपल सी चीज़ होती है। मैंने अभी आपको क्या बोला, हमें x जो कि अननोन है उसकी वैल्यू निकालनी है, यानी कि हम अकॉर्डिंग टू अलजेब्रा क्या करेंगे, x को यहीं रखेंगे, a यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में है x के साथ। अकॉर्डिंग टू अलजेब्रा जो भी चीज़ आपके पास लेफ्ट साइड पर मल्टीप्लिकेशन में होती है, जब उसको राइट साइड पर लेकर जाते हैं तो वो क्या बन जाती है, डिवाइड हो जाती है। ऐसा ही होता है। ठीक है, तो यानी कि ये क्या हो गई, डिवाइड हो गई। अब वन अपॉन ए है ना, वन अपॉन ए यानी कि ए डिवीजन में, इसका क्या मतलब है, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, x is equals to A inverse B लिख सकते हैं। ठीक है, तो देखिए आपके पास आपको कहीं ना कहीं पता लग गया होगा कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। यानी कि अब हमें क्या करना है, सबसे पहले अपनी ए मैट्रिक्स को यूज़ करके हमें उसका इन्वर्स निकालना है और जो भी आंसर आएगा उसको सिंपल अपनी बी के साथ मल्टीप्लाई करना है, जो कि हम ऑलरेडी अपनी सारी पिछली वीडियोस में ये चीज़ें कवर कर चुके हैं और आप अब इसी इसको बड़ी ईजीली यहाँ से समझ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले। हाँ जी, अब हमारे पास क्या है, matrix A equals to one two two five, x equals to x y and b equals to four nine।
अब हमने करना क्या है, हमें ए इनवर्स, यानी कि सबसे पहला काम हमारे पास एक आता है, हमें पहले अपना ए इनवर्स निकालना है। और पिछली वीडियो में जैसे मैंने आपको बताया था, ए इनवर्स निकालने के लिए हमें अपने ए का डिटर्मिनेंट भी पता होना चाहिए और ए का हमें एडजॉइंट भी पता होना चाहिए। ठीक है, तो पहले हम उसी को करते हैं। ए मैट्रिक्स जो आपकी है इसका सबसे पहले आप क्या निकालेंगे, डिटर्मिनेंट्स निकालेंगे। ठीक है, तो मैं इसको फटाफट से आपको करके दिखा देती हूँ। One multiply by five minus two multiply by two, तो ये हमारे पास क्या आया, five minus four equals to one, that is not equals to zero. ये मैंने आपको जब इन्वर्स करवाया था उस वीडियो में समझाया था कि जो हमने डिटर्मिनेंट निकाला अगर वो हमारा नॉन सिंगुलर आ रहा है, नॉन सिंगुलर मतलब कि not equals to zero है, तभी आपका इन्वर्स पॉसिबल है आगे करना, अदरवाइज आपका इन्वर्स पॉसिबल नहीं है। इस बात को बिल्कुल ध्यान रखना। ठीक है, तो हमारे पास क्या आया, ये नॉन सिंगुलर आ रहा है, यानी कि हम आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। तो आपके पास ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू आ गई है, that is equals to one. ठीक है, अब हमने क्या करना है, हमने निकालना है एडजॉइंट। एडजॉइंट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम कोफैक्टर्स निकालेंगे। तो फटाफट से मैं आपके लिए कोफैक्टर्स निकाल देती हूँ। ए वन वन हमारे पास क्या आ गया, two five equals to five, A one two is equals to three, two equals to minus two, A two one equals to two equals to minus two, A two is equals to, तो ये आपके पास क्या आया, five minus two minus two one, और इसका आपने ट्रांसपोज कर दिया। ट्रांसपोज करने पर ये आ गया five minus two minus two one, as it is ही आ रहा है आपके पास ये फंक्शन। तो आपके पास एडजॉइंट यहाँ निकल चुका है, डिटर्मिनेंट्स निकल चुका है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या था, हमें निकालना है ए इनवर्स। ए इनवर्स निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसके थ्रू हम अपना ए इनवर्स निकालेंगे। क्या मेथड था ए इनवर्स निकालने का, one upon determinant of A multiply by adjoint of A. One upon determinant क्या था, वन मल्टीप्लाई बाय एडजॉइंट क्या आया था हमारा, five minus two minus two one, ये आया था हमारे पास। ठीक है, तो यानी कि हमारे पास बिल्कुल क्लियर है यहाँ पर कि वन अपॉन वन मतलब वन होता है। तो आपके पास क्या है, डिवीजन किससे करना है आपको, वन से, एंड वन से डिवीजन करने का मतलब क्या हुआ, मैट्रिक इटसेल्फ। यानी कि हमारे पास ए इनवर्स क्या आया बच्चों, Five minus two minus two one. Clear. अब अभी हमारा सिर्फ एक स्टेप क्लियर हुआ है, यानी कि हमने ए इनवर्स को फाइंड किया है, बट what about B? हमारा बी तो अभी नहीं निकला, तो हमें इसके लिए क्या करना है, साथ में अपना बी भी, बी की जो वैल्यू है उसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है। तो चलिए अब हमारे पास बी की वैल्यू हमारे पास थी four and nine, four and nine. तो अब हमने क्या करना है, एक्स निकालने के लिए हमें A inverse multiply by B करना है। ए इनवर्स की वैल्यू है five minus two minus two one and multiply किया उसको बी के साथ। ठीक है, तो ये कैसे होगा, मैंने आप लोगों को मल्टीप्लिकेशन वाली वीडियो में अच्छे से बताया था, रो कॉलम को मल्टीप्लाई करती है। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, five multiply by four plus minus two multiply by nine. Next, अब इसके लिए नेक्स्ट हमारे पास कोई कॉलम नहीं है तो काम यहीं पर ख़त्म हो जाता है। अब हमारी नेक्स्ट रो करेगी, apply same formula, minus two multiply by four plus one multiply by nine. तो हमारे पास सोल्यूशन क्या आया, ट्वेंटी प्लस माइनस एटीन और ये आया माइनस एट प्लस नाइन। तो आप इसको सिंपल सॉल्व कर सकते हैं। ये आ गया आपके पास, प्लस माइनस हमारे पास क्या हो जाता है, माइनस। तो ये क्या आ गया, twenty minus eighteen that is equals to two and minus plus क्या होता है, प्लस। तो आपके पास नाइन में से एट गया, अकॉर्डिंग टू बिग इंटीजर हमारे पास आंसर आएगा वन। तो ये आपके पास आ गया x की वैल्यू, कैपिटल X था जो उसकी वैल्यू आपके पास फाइंड हो गई है, यानी कि small x is equals to two आ गया and small y is equals to one आ गया। ठीक है, तो ये है सिस्टम ऑफ इक्वेशन निकालने का बहुत ही आसान सा तरीका, जिसके लिए आपको सबसे पहले बाकी सारी चीज़ों के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। अगर हमें किसी भी हम एक भी स्टेप को मिस करते हैं तो आपके पास क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो ख़राब हो जाएगा और क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पा कर पाएंगे। आ, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आया होगा और इसी तरह से आप अपना सपोर्ट करते रहिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिए और आप अपने व्यूज़ भी दे सकते हैं अगर आप कोई व्यू देना चाहते हैं। And thank you so much.